अमन रोश्णी से जबरदस्ती शादी करने का फैसला करता है रोश्णी डर कर भाग जाती है लेकिन अमन अपने जादू को इस्तमाल से उसे धून लेता है रोश्णी से निकाह करने के बाद अमन उसे घर लेकर आता है रोशनी हाथ में धूप भरकर परवीन को सही कर देती है लेकिन होश में आने के बाद परवीन रोशनी को देखके नाराज हो जाती है